वर्ण व्यवस्था। नीचे दिए गए चित्रों को देखिए और इनके नाम बोलिए। बच्चों, आपने चित्रों के नाम बोलते समय देखा होगा कि जब हम शेर, नल, कमल और कार बोलते हैं, तब कुछ ध्वनियाँ निकलती हैं, जैसे शेर बोलते समय श प्लस ए प्लस र प्लस अ ध्वनियाँ निकलती है। नल बोलते समय न प्लस अ प्लस ल प्लस अ ध्वनियाँ निकलती है। कमल क प्लस अ प्लस म प्लस अ प्लस ल प्लस अ ध्वनियाँ निकलती है। कार क प्लस आ प्लस र प्लस अ ध्वनियाँ निकलती है। ये ध्वनियाँ ही अक्षर या वर्ण कहलाती है। वर्ण वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है। वर्ण के और टुकड़े नहीं किए जा सकते। वर्ण को अक्षर भी कहा जाता है। वर्गों के में से शब्द बनते हैं। वर्णमाला वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं। वर्णमाला में स्वर और व्यंजन दोनों शामिल हैं। इसमें वर्णों को निश्चित क्रम में लिखते हैं। कुल चवालीस वर्ण हैं। इन वर्णों को दो भागों में बांटा गया है। स्वर ग्यारह, व्यंजन तैंतीस। स्वर इनके उच्चारण स्वतंत्र रूप से किया जाता है। इनके उच्चारण में किसी अन्य वर्ण की सहायता नहीं लेनी पड़ती। हिंदी में ग्यारह स्वर हैं। आ, अ भी स्वरों में गिने जाते हैं। वैसे इनका स्थान स्वरों के बाद और व्यंजन से पहले होता है। इनका प्रयोग समझें। अन का प्रयोग इसे अनुस्वार कहते हैं। इसका उच्चारण नाक से होता है। इसका चिन्ह है हंस, कंस, कंगन, कंगूरा, अंगूर। अह का प्रयोग इसे विसर्ग कहते हैं। इसका चिन्ह है। इसे किसी व्यंजन के बाद लगाते हैं। आथा, दोहक, प्रातः। इसका उच्चारण प्रायः ह की तरह होता है। विसर्ग का प्रयोग केवल तत्सम संस्कृत से आए शब्दों में होता है। आ का प्रयोग जब किसी स्वर के उच्चारण के लिए गले के साथ साथ नाक की भी सहायता ली जाती है तो उसे अनुनासिक कहते हैं। इसका चिन्ह है आँख, कांटा, हंसना, चाँद। पाँच। औ का प्रयोग यह अंग्रेजी ध्वनि है। अब इसकी गिनती स्वरों में की जाने लगी है। यह आ और ओ के बीच की ध्वनि है। इसे अंग्रेजी के शब्दों में लगाते हैं जैसे John, doctor, ball, office, call आदि। स्वरों की मात्राएं। आ को छोड़कर प्रत्येक स्वर की अपनी मात्रा है। इन मात्राओं के लिए विशेष चिन्ह है।
ये मात्राएँ और उनके प्रयोग निम्नलिखित हैं। स्वर, मात्रा, व्यंजन, मात्रा के साथ, शब्द, अ, कोई मात्रा नहीं, क, प्लस अ, क, कम, आ आ की मात्रा, क प्लस आ, का, काम, ए, ई की मात्रा, क प्लस ई, की, किसान, ई ई की मात्रा, क प्लस ई, की, कीमत, उ उ की मात्रा, क प्लस उ, कु, कुछ, उ उ की मात्रा, क प्लस उ, कु, कूल, री री की मात्रा, क प्लस री, क्री, कृपा, ए ए की मात्रा, क प्लस ए, के, केला, ए ए की मात्रा, क प्लस ए, कै, कैसा, ओ ओ की मात्रा, क प्लस ओ, को, कोयल, औ औ की मात्रा, क प्लस औ, को, कौन। व्यंजन। व्यंजन स्वरों की तरह स्वतंत्र नहीं होते। इनके उच्चारण में किसी न किसी स्वर की सहायता लेनी पड़ती है। सभी व्यंजनों में अमिला होता है, जैसे क प्लस अ, क, म प्लस अ, म। हिंदी में तैतीस व्यंजन है। क, ख, ग, घ, ङ, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, न, द, ध, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह। संयुक्त व्यंजन श, त्र, ज्ञ, श ये चार संयुक्त व्यंजन है। ये दो व्यंजनों के मेल से बने हैं। श, क प्लस श, श, क्षत्रिय, कक्षा, रक्षा, त्र, त प्लस र, न्या, त्रिकोण, मात्रा, यात्रा, ज्ञ, ज, प्लस न्या, ज्ञ, ज्ञान, ज्ञात, यज्ञ, श श, प्लस र, श, श्री, श्रम, आश्रम। समझो। अ, स्वर रहित व्यंजन हलंत लगाकर लिखे जाते हैं, जैसे क, ख, म, ट, ड और ढ के नीचे बिंदु लगाकर ये ध्वनियां बनती हैं। ड, ढ, घोड़ा, पढ़ाई आदि। ज और फ में भी बिंदु लगाया जाता है, इसे नुक्ता कहते हैं। जैसे जरूर, फर्क, यह उर्दू का प्रभाव है। र के विभिन्न रूप देखें। दुर्ग, धर्म, स्वर्ग, द्रव, ग्रह, प्रकार, ट्रक, ट्रंक, ड्रम। र के साथ उ या उ की मात्रा इस तरह लगती है। र प्लस उ, रु, रुपया, रुक। र प्लस उ प्लस रु, रूप, रूखा। हमने पढ़ा और समझा। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है। वर्ण दो प्रकार के हैं, स्वर और व्यंजन। वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं। व्यंजन में स्वर मिला होता है। श, त्र, ज्ञ, श संयुक्त व्यंजन है।